कि अलोगाइज कैसे हैं सब मैं जास्प्री बैंकी कुरूजी ब्राव का स्वागत हैं तो अभी हम टाइम एड वर्क के चैप्टर पर बेस्ट दीएज कर रहे हैं तो हम अल्रेटी एक बार्ट में पहले टीएज कर चुके हैं अब मारा सेकेंड पार्ट है तो इसमें हम नेस् रहे एड उपड़ेज कर दिए और लेड चाहिए कि में अबें प्रॉक्स पताना है और सेकेंड में पताना है म और अ की वैल्यू तो लेगे क्वेस्ट हेस्थ देखते हैं तो में टूटल वर्क नहीं दिया है तो टूटल वर्क को हम मान लेते हैं डॉलियू अब मैं क्वेस्चन में क्या दिया था कि तीनों की इकल बिल्ट यह जाने कि इतिनों के एफिशेंसी सेम होगी तो एफिशेंसी हम तीनों की क्या माल लेते हैं एक्स तूम्हें वर्क का पता है फार्मूला क्या होता है टूटल वर्क इक्वेस्टू एफिशेंसी इन्टू टाइम तो जी तीनों का टोटल वर्क है तो तीनों करेंगे मिलकर तो मैं M और N का नहीं पता लेकिन same number of days और same number of hours में वो work कर रहे है तो M days पर work कर रहा है और M hours के लिए work कर रहा है और उसके efficiency है X प्लस N का भी same आएगा efficiency same है उसकी प्लस 3rd person का में दिया है 16 days 16 hours और उसके efficiency कितनी है X तो यह मारे पास total work का एक equation बनेंगे इसको further solve कर लेते है M square X plus N square X plus 16 into 16 कितना होता है 256 X तो इसमें से X हमारा कौमना जाएगा M square plus N square plus 256 तो यह तो हमारी first question आ गई अब मैं second line में दिया था कि third person with same working hours वही काम कितने days में कम lead करते था है 29 में तो काम तो वही है जाने कि same work है लेकिन third person same working hours जाने कि 16 hours में work करते हुए कितने days में करता है 29 में और उसके efficiency कितनी है X हमने मानी ही है तो उसके efficiency आजएगी X दिया मारी second question आ गई तो जान बर वही हमारे पास total work है जान बर भी total work है तो दोनों को equate कर सकते हैं दोनों को हम equal कर लेते हैं X equals to M square plus N square plus 256 equals to 16 into 29 into X तो X X तो कट जाएगी तो मारे पास क्या बचा M square M square plus 256 equals to तो इसको जाब हम multiply करेंगे तो मारे पास क्या आएगा 4, 6, 4 तो M square plus N square कितना आजाएगा 4, 6, 4 minus 2, 5, 6 तो इसको solve करेंगे तो मारे पास 208 आजाएगा यानि कि M square plus N square की value कितनी है 208 है अब हमें M square और N square की value निकालनी होगी वह हम कैसे निकालेंगे जब हम squares लेख लेते हैं पहले 1 का square 1, 2 का 4, 3 का 9, 4 का 16, 5 का 25, 6 का 36, 7 का 49, 8 का 64, 9 का 81, 10 का 100, 11 का 120, 12 का 144, 169, 196 2, 2, 5 तो 15 तो मारा उससे बाब चला गया तो जहां पर लेने की जुरूरत नहीं है तो इन square से मैं देखेंगे M more value की कौन से value sets भी करेगी फर्स्ट हम चेक करते हैं अगर 1 लेंगे अगर एक की value 1 लेंगी तो लास्ट में हमें 8 चाहिए तो second के पीशे 7 लाना जाहिए 1 प्लस 7, 8 बनेगा 7 के पीशे आ रहा है किसके पीशे नहीं तो 1 लेंगे नहीं होगी अगर पीशे 4 है तो 8 बनाना है तो दूसरा भी 4 होगा 4 किसके पीशे आ रहा है 64, 64 प्लस 4, 68 होता है नहीं कर रहा satisfy 144 प्लस 4, 148 नहीं कर रहा यह भी 1 minute हो जाएगा 9 है तो gain पीशे 8 बनाना है तो 9 ही चाहिए 49 प्लस 9, 58 नहीं हो रहा 169 प्लस 9, 178 यह भी 1 minute हो जाएगा इस से बेसे हम चेक करेंगे सभी तो मारी कॉंसियो अप्शे आप्शन सेटस्वाई कर रही है जहाँ पर only 8 और 12 तो यह भी 1, 4, 4 प्लस 6, 4 जहाँ अब मैट करेंगे तो मारी पास कितना आएगा 208 तो जाने कि M और N की वेल्यू के आएगी 8 और 12 तो यह मारी पास M और N की वेल्यू जागी अब हमसे पूशा कहा था क्वेस्चन में तो मैं पहले तो टोटल वर्क चाहिए तो जहाँ पर फिल कर सकते हैं टोटल वर्क हमारी पास जेरा 16 इंटो 29 इंटो X 16 इंटो 29 इंटो X और नीचे में पूशाएगी तीन हो अगर तो टोटल वर्क करते हैं तो एक एफिशन M की N 12 और हमें थर्ड परसन का तो दिये ही था इतना था 16 जे तिनों की इफिशेंसी आ गई इंटो टाइम जे तो टाइम आया हमारे पास 8 और 12 प्लस 16 इंटो इफिशेंसी कितनी है उनकी X तो X X तो कट जाएगा तो 16 इंटो 29 डिवाइड भाए जे मारे पास कितना आएगा 20 प्लस 36 4 इंटो 9 तो उपर आएगा मारे पास 6 146 डिवाइड भाए 9 इसको सॉल्व करेंगे तो प्रॉक्स अंसर चाहिए हमें 1 पे गया 2 8 तो जे मारा किसके नजदी का रहा है 13 के तो मारा आँसर कितना हो जाएगा 13 हो जाएगा तो यह थी मारे डिवाइड यह उपर हमको समझे होगी नवेस्टी वीडियो मिलते हैं थेंक यू